हलो फिर्ट्स आम स्वाती सिंग मेरी जो अभी तकी क्लासे चल रही है पेड़गोजी की एंड साइकोलोजी की हम प्रिपेशन कर रहे हैं फॉर के लिए जो आपका दिसंबर में एक्जाम कंडेक्ट होने वाला है तो अभी जो पीजीटी से रिलेटेड है जो आपका पेड़ प्रिपेशन का प्रिपेशन कर रहे हैं और उसमें अब जादा टॉपिक्स भी नहीं रह गए हैं स्टार्टिंग का जो शेशन डिवाइड किया गए था वह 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 बला टॉपिक हमने कवर कर लिया इस लास्ट का रहे गया उसमें से भी इंक्ल्यूसिव एजूकेशन वग लिखना अब आपको पते हम टीचिंग करते हैं कोई भी कारे करते हैं अपने जीवन से जुड़ा हुआ पढ़ने लिखने का या कहीं पर जाने का यह सोते हुए भी कहते हैं ना सोते हुए भी हमारा दिमाग शांत नहीं रहता दिमाग के अंदर कोई ना कोई आक्टिविट हैं तो वो आपकी शिक्षा से काईसे संबंदित है inner thinking के बारे में पड़ेंगे कि हमें बच्चे की thinking के बारे में क्यों पता होना चाहिए कि बच्चा किन-किन चीजों से सोचता है या आपको कैसे बच्चे को उस दिशा में लेकर जाना है कि आप उसको कुछ कुछी सोचने पर मजबूर करें या फिर सीखना जो होता है जो हमारी लर्निंग होती है वो बच्चे की लिए कैसे यूसफूल होती है कैसे उसको हेल्प करती है ठीक है चिंतन के ऊपर एक डेफिनिशन पढ़ लेते हैं चिंतन सभी संग्यनात्मक गति विदियो एक प्रक्रि सोते हैं उनकी किरियाओं का एक आधार होती है आप सोचते तो दिमाग से ही है ना बिना दिमाग के तो नहीं सोच सकते तो सोचने के लिए किसकी ज़रत पड़ती है दिमाग की ज़रत पड़ती है तो दिमाग के अंदर जो किरियाओं चल रही है मानसिक किरियाओं उनके लि होते हैं जो हम मनुश्य होते हैं हम किसी काम को सोचने समझने का हमारे अंदर गुण पाया जाते हैं आपने कई बार एक चीज़ कहते वे सुना होगा अगर मैं खाना परोस रही हूं किसी को और कोई बिल्कुल बेधूस होके खा रहा है कि उठाके मुठियों से बना बना के गोले खाये जा रहा है इदर उदर फैला रहा है खाना गिर रहा है तो हम उसको बोलते हैं कि इंसान है लेकिन हम मनुष्य के पास दिमाग है हमें कोई भी काम करने के लिए पहले सोचना चाहिए समझना चाहिए तब उस काम को करना चाहिए तो इसलिए क्या बोला जाता है कि सोचने समझने की जो एक शक्ती दी गई है वो एक मानब जाती के पास ही दी गई है जिसके द्वारा वो किसी भी काम को पूर्ण कर सकता है ठीक है इसमें वातावरन किसे प्राव सूचनाओं का प्रेटेंशन वो विशलेशन संबलित होता है आपके वातावरन से आपकी सूचनाएं और जो आपकी थिंकिंग होती है जो आपका सोचना होता है वो आपके वातावरन से connected होता है क् आप अपने घर पे रहते हो, तो घर के अंदर जो आपके लोग रहते हैं, बाकी उनके द्वारा जो information दी जारी है, जो बाते की जारी है, जो विचार की जारी है, आप उन पे सोचते हो, स्कूल में जाते हो, मैं ने कुछ सिखाया, कुछ पढ़ाया, आप उच पर thinking करने लगते हो, उससे related कुछ thoughts आने लगते हैं, आप कहीं traveling कर रहे हो, किसी आदमी को देख रहे हो, कि कोई पेडा में है, या कोई बहुत जादा गरीब है, तो आप उसके बारे में सोचने लगते ह उनके बारे में visualization करते हैं, और अपने memory में उनको रखते हैं, इस परकार का प्रिसान और visualization सार प्रसूत करने, तर्ग करने, कलपना करने, समस्य का समाधान करने, समझने एवं निर्णे लेने के माध्यम से उत्पन होता है, आप देखे, जैसे मैंने आपको बताया, आपकी कि किसी गरीब आदमी को देखते हो, या किसी को दर्द में देखते हो, तो आप तुरंती क्या है, सोचने लगते हो, कि है इतना गरीब क्यों है, इसके पास खाने को रोटी नहीं है, तो मैं इसके लिए क्या कर सकती हूँ, भगवान इसको अच्छी जिन्दगी रहिए, दे व वो सारी चीज़े क्या होती है, आपकी thinking होती है, ठीक है, आपका सोचन होता है, खाना बनाने के लिए गडित की समस्या हल करने तक, दिन प्रती दिन के सभी विगति विदियों का एक लक्षे होता है, आप खाना बनाने से लेकर, गडित की समस्या हल करने में, या फिर science से related क कुछ भी हल करने में आप क्या करते हो कि अपना कोई भी थिंकिंग सोचते हो अगर आप खाना भी बनाते हो तो उसमें भी पहला विचारी ही आएगा कि खाना क्या बनाए डेली डेली नहीं डेली डेली कुछ अच्छा या डेली डेली आप सेम नहीं बना सकते तो सबसे पहला क्षोसे किए आगने क्या हो पर सोचोंगर departments करें चलो आज राजमा चा로 बनाकर लेते हैं यह बना लेते हैं एक को इसको झीरी रूटिइस की जिटनी भी गति वीडिया है या वह आपकि concept से related है math या science से related है studies से related है मतलब कोई भी आप काम कर रहे है करिया कर रहे है उसमें सबसे पहली जो आपकी किरिया होती है वो सोचना ही होता है ठीक है अप चिंतन के आधार बूत तत्व क्या यह हैं अब आप सोचते किन-किन उससे हो किन-किन उससे सोच सकते हो तो first आता है image और word के थुरू हम सोच सकते हैं और second आता है concept यानि कि जो conception प्रतिय होते हैं उनके थुरू हम सोच सकते हैं जिसे मानसिक प्रतिकरिया है जब हम दिमाग में किसी वस्तु की कलपना करते हैं तो मानसिक प्रतिमा कहलाता है यानि कि जो image हमारे दिमाग में छप जाती है वो होता है उधारन के लिए जब बच्चे को बोला जाता है कि बिल्ली बना कर दिखाओ तो वह बिल्ली की painting बना देता है क्योंकि वह उसकी कल्पना करता है मतलब जिसमें हम image और words के थुरू सोच सकते हैं आपको कुछ भी काम करने के लिए बोला है कुछ भी चीज करने के लिए बोला है तो उसमें क्या होगा आपके दिमाग में तुरंत एक image आगी अगर मैं आपको बोलू कि चलो आग्रा हूंसने चलते हैं तो सबसे पहले आपके दिमाग में क्या इमेज आएगी आगरा की ताजमेल की इमेज आजाएगी की ताजमेल आगरा में तो है ना तो यही सारी image जो आपको सोचने में मजबूर करते हैं या कोई छीज नई recall कराने के लिए help करते हैं 222 ता है जब हम वस्तु या घट्नाओं के लक्षण को ढूंड़ कर उसका मिलान पहले से विद्यावान वस्तू एवं घटाओं के सन्वरे से करते हुए उसको पहचानने का परियास करते हैं तो वो सन्पृत्य क्यालाता है मतलब हमें for example छोटी से example से समझाती हूँ like concept होता है कि जो हमें previous knowledge है हमें किसी के बारे में क्या है वो आधी दूरी है या कितनी भी है लेकिन आप किसी के बारे में कुछ जानते हो पहले से और नहीं सूचना है आपको उससे related मिल रही है तो आप पुरानी और नहीं को क्या है लिंट करने की कोशिश करते हो वो होते हैं आपके concept यानी की सन्पृत्य हो कैसे करते हो फोर एक्जाबल माली जे अब किसी बच्चे को पता है कि हमारे जो एन्वायर्मेंट है उसमें living और non-living things होती है अगर मैं बोल दो कि non-living Things यह होती है चल फेट नहीं सकती गूँ फिर नहीं सकती। बच्चे को पते non living things क्या होती है। लेकिन कभी बच्च में इसको देख रहा है तो इसम सोचे का यार यह चलती फुरती तो है नहीं। मैं आपने बताया था कि वह non living things होती है तो यह भी non living things है। तो यह उसने क्या किया पहले पढ़ा हुआ ग्यान, आप उसे नए चीज पता चलिए असी फ्रेज घर में आया उसके नए है तो उसने पुराने वाले से उसको connect कर दिया आप जैसे बच्चों को जानवरों के बारे में पता होता है कि बहुत तरह के जानवर होते हैं, चार पैर के, दो पैर के, इस थाफ के, तो वो कहीं पर कुत्ता देखता है, तो सुचता ही जानवर है, चार पैर है, मेरे तो चार पैर है, मेरे तो दो पैर है, तो हम मनुश्य हैं, तो ये सारी चीज़े क्या होती हैं, जब आप किसी पुरान ग्यान को किसी नए ग्यान के साथ जोडते हो तो वो आपका कहलाता है concept ठीक है आप बात करते हैं problem solving मतलब thinking के अंदर ही चिंतन में problem solving जो होता है आपका यानि कि समस्या समाधान वो भी एक बड़ा आपका concept है problem solving problem solving क्योंकि problem solving जो है चिंतन के माध्यम से ही आप किसी चीज़ का समाधान कर सकते हो अगर मैं अभी आपको यहाँ पर कोई condition देदू या कोई समस्या ऐसी देदू कि आपको किसी करोगे क्या चीज़ उसके लिए करोगे महाँ पर कोई ना कोई आप कुछ ना कुछ उसको शॉट आउट करने के लिए कुछ solutions ढूंडोगे कुछ किसी से बात करोगे अगर माली जी आपको ब्लॉग चोटे बच्चे को किसी को ब्लॉग बनाने के लिए दे दिया गया वो जोडने तोडने वाला जिसमें color same करने पड़ते हैं और वो बच्चे से नहीं हो रहा है तो वो क्या करेगा फ्रेंड से help लेग अब भी नहीं हुआ चलो अब इसको ऐसे करके देखते हैं तो यह सारी चीज़े क्या है आपकी thinking पर depend करती है जब आपको किसी चीज़ की problem दी जाती है आप उसको solution उसका करना चाते हो तो भी आप क्या करते हो सोचते हो जैसे समस्य समाधान एक ऐसा चिंतन है जो लक्षय न पर दिर होता है क्योंकि problem है तो उसको problem solving क्यों कर गया आपके बस problem है उसको solve करना है तो अगर problem के लिए आप चिंतन कर रहे हो यहां पर thinking कर रहे हो तो last point में जाके क्या मिलने वाला है आपको इसका solution मिलने वाला है ठीक है तो उस solution में आप क्या करोगे एक आपने अपना objective यह लक्षे निर्दारित होता है एक class में जाके हमें किसी ना किसी लक्षे पर पोचना ही होता है हमारे दिन प्रति दिन की लगभग सभी गतिवीदियां एक लक्षे की और निद्ष्ट होती है जब हमें कोई समस्या होती है तो हम उसके उपर चिंतन करना शुरू कर देते हैं और उसका समाधान डूडने के लिए क्या करते हैं खोच करते हैं ठीक है अब समस्या समधन के अवरुत क्या होते हैं मतलब अगर आप किसी problem को solve करने की कोशिश कर रहे हो माल लीजे आप अगर किसी अपने mathematical concept को solve करने की कोशिश कर रहे हो या किसी प्रकार का concept ठल करने की माओच नहीं आ रहा है आप अलग अलग तरह कि फार्मूले महां पर यूजश कर रहे हो या जो भी चीज़़ें यूज कर रहे हो लेकिन वह प्रॉप्र वे यूज़ कर रहे हो, guides यूज़ कर रहे हो, या जो भी चीज़े यूज़ कर रहे हो, लेकिन वो proper way में माँ में meaningful नहीं है, या useful नहीं है, तो वो क्या है, अवरोध उत्पन कर रही है, क्यों? क्योंकि वो आपका time भी waste कर रही है, और उस चीज़ से आपको solution भी नहीं मिल रहा है तो problem solving को solve करने के बीच में, जो आपके अवरोध उत्पन होते हैं, वो कौन से होते हैं? वो दो होते हैं, पहला होता है आपका मानसिक विन्यास, यानि कि आपकी mental ability और mental thinking, जिसके अंदर बात करते हैं, व्यक्ति के समासा समाधान करने के एक प्रवर्ती होती है, जिसमें वह पहले से ही प्रियोग की गई मानसिक, संक्रियाओं या उपयोगों का अनुसरन करता है, मतलब व्यक्ति के अंदर हमारे अंदर किसी भी problem को short out करने के प्रवर्ती होती है, एक process होता है, हमें पता होता है कि अगर ये problem है, तो ऐसे ही short out करना है, अगर कोई machine खराब है, तो कि गाने का के solve कर लेती हो, solve हो जाएगी, अरे वो कैसे हो जाएगी, उसका वो process ही नहीं है, हर किसी को सही करने का और उसको solve करने का process अलग होता है, ठीक है, तो इसलिए जो हम पहले सीच चुके होते हैं, हमारे mentally दिमाग में होती है, जो तथ है, OPO हो गया, उसके solution हम उनका अनुसरन करते हुए, कई बार problems को solve करते है, अब जैसे, आपको basically हमें पता होता है, कि अगर किसी का हाथ जल जाता है, या गरम तेल वेगरा पड़ जाता है, जल जाता है, तो उसके ठंडा पानी डालना चाहिए, कोलगेट लगा देना चाहिए, ये सारी चीजे, बरफ लग आपको बलकुल भी एक सेकेंड नहीं लगता सोचने के लिए, ठीक है, तो problem solving के लिए, जो हमारी मानसिक सनपृत्याय होती है, या मानसिक क्रियाय होती है, विन्यास होता है, इसमें हमारे fit होता है, कि हमें किस समय कौन सा कार्य करना है, किस समय किस प्रकार की problem को shot out करना है, किसी विशिष्ट युक्ती की पूर्व सफलता नई समस्या के समधान में कभी-कभी सायक होती है, या दे भी यह प्रवर्ति मानसिक द्रणता में उत्पन करती है, जो समस्या के समधान के लिए नए नियम युक्तियों के बारे में सोचने में बांदक बनाती है, और मानसिक विन्यास की तरह ही समस्य समादान में प्रिक्तक स्तीरता जो भूत्पन करती है मतलब एक और चीज़ मैं यहां पर बेसिकली जो आपको बुक के थुरू मैंने जो पुरानी वीडियो अगर आप देखेंगे तो मैंने हमेशा ट्राई गिया है कि आपको समझा के ही बताऊं अभी क्या है मैं थोड़ी थोड़ी डेफिलेशन उसके अंदर बोल देती हूं ताकि आपको इसका मतलब पता चल सके बिकॉस एक्जाम के अंदर कई बार ऐसे होगा कि जो मैं चीज़े बहुत इसी वेई में आपको समझा रही हूं बोल रही हूं वो आप समझत हो जाओग जरने का कि इसके अंदर यूज की जाते है तो आपका डिरेक्ट रहांसर बन जाएगा कि प्रॉब्लम सॉल्विंग के अंदर हमारे विरोध होते हैं जिसके अंदर मानसिक विन्यास होता है हमारा इफेक्ट करता है तो इसलिए अगर मैं यह वर्ट्स नहीं बोलूंगी यह उसका अभाव हो जाता है कई बारी प्रॉब्लम सॉल्व करने में कैसे यदि काम करते समय अभी अभी प्रेरिणा का अभाव होगा तो इसमें अवरोध उपन हो जाता है अगर आप कोई भी काम कर रहे हो लेकिन आपको मोटिवेशन नहीं मिल रहा है आप उस काम को आगे कर सब्सक्राइब करने मिल रहे हैं कुछ दिक्कत आ रहे हैं तो आप आगी जाने के लिए क्या है मोटिवेटीर ही नहीं हो रहे हैं कि यार मेर不好त्राई कर रहा हूं मैं क्यों अपने time waste कर रहा हूं छोड़ रहने दे तो वह क्या होगा आप किसी भी काम के लिए जब तक मोटि के लिए ये भी एक error पैदा करता है problem solving के अंदर कि अगर आप प्रॉपर वे में motivated नहीं हो motivation की कमी है आपके अंदर या किसी रूप में आपको motivation नहीं मिल रहा है तो उस condition में भी क्या है आपका problem जो है वो solve नहीं होगी ठीक है अब बात करते है reasoning यानि कि तरकणा देखिए अब वो हमने जो सोचना था हमारा जो thinking हम कर रहे हैं thinking के अंदर एक हमने problem solving कर लिया अब जो second पर बात करते हैं वो हम करते है reasoning जिसको आपका हिंदी में बोलते हैं तरकणा यानि कि reasoning करना ठीक है reasoning क्या होती है किसी बात या सनपृत्य परग्य को लेकर विवन विवन परक्यार से तरक लगाना-तरकणा कहलाता है reasoning होती है कि किसी बात पर किसी टॉपिक पर किसी मुद्द एपर किसी बी चीज़ पर आप जब विवन विवन परकार से सोचते हो नई नई ट्रिक लगाते हो एक ही concept के ऊपर तो वो होती है reasoning आपके खुद के kvf के exams के अंदर एक reasoning का portion है तो उसमें आप क्या करते हो आपको कुछ ऐसी problems दी जाती हैं जो आपकी daily life से related होती हैं कुछ है तो आप उनको short out करने के लिए क्या करते हो अलग-अलग तरीके सोचते हो तरकनाएं लगाते हो ठीक है तो reasoning basically तरकनाएं होती है जब हम किसी wishy के बारे में अलग-अलग तरीके से सोचते हैं एक बस जा रही है तो और उसके पीछे बंदा भाग रहा है और सामने वाले दो बंदे बैटे वह उसको देख रहे हैं तो एक के दिमाग में तो यह आ रहा है कि इसको ऑफिस के लिए लेट हो रहा है इसलिए बस के पीछे भाग रहा है और बस जो है बस का पीछा कर रहा है ताकि ओफिस जल्दी पहुँच जाए या जहां भी जिस भी स्थान पर जाना चाता है वहाँ जल्दी पहुच जाए हो सकता है दूसरे के दिमाग में यह आ रहा हो कि यह तो अभी अभी इस बस से उतरा था शायद इसका पर्स छूट गया है या इसको कुछ बोलना है किसी को रिसीव करना है कुछ करना है तो उसके दिमाग में कुछ और विचार आ सकते हैं तो जब एक टॉपिक कोई लेके जब विबन विबन प्रकार के हमारे अंदर रिजनिंग आने लगती है तरकणाएं आने लगती है अलग लग विचार आने लगती है तो वो होती है हमारी तरकणा अब इसको टू पाट्स में डिवाइड किया गया है तरकणा हमारी दो प्र ख़ग है अब exclusive क्या है और deductive क्या है पहले बात करते है deductive का कि deductive क्या होती है यानि कि निगनात्मक आपकी तर्कना इसके अंदर बोला है कि तर्कना का वह प्रकार जो एक अभी ग्रेय या पूर्व ग्रेय से पारम होता है निगनात्मक तरकना कहलाता है मदलब जो आपका simple to complex होता है या आपकी previous knowledge से connected होता है वो आपका deductive के अंदर आता है जैसे simple to complex pre-thoughts जो होते हैं आपके वो सारे for example हमारा समान्य अभी ग्रेय यह है कि लोग platform पर तब दोड़ते हैं जब उन्हें गाली पकड़ने में परिशानी हो रही है यह हमारी आमतोर पर धार्णा होती है ठीक है परन्तु हम यह भूल जाते हैं कि कि किसी लोग या किसी को मतलब मैं आपको बताती हूं simply जो आपका deductive है वो कहना चाहता है कि जब हम किसी एक ही चीज के बारे में पहले पूर्वघ रहे कर लेते हैं पूर्व धार्ना ही पेस्किप्शन बना लेते हैं तो वो चीज़ें क्या आती है ंडिडुक्टिव के अंदर आती है basically हम लोग जादा तर एक ही चीजी के बारे में ठाणना बना लेते हैं मालेजी वह कुई त्रेन के बीचे भाग रहा है तो हम यहीं सोचेंगे में उसको कहीं जाना है लेको पकर्ण रहा है या ट्रेन पकड़नी है बस पकड़नी है ति क्या है वो इसलिए देन पेख ya है ठीक है हम यह सोच नाम हापे बोल जाते हैं कि हो जाकता है उसका समान छूट गया हो वो किसी को सी ओफ करने आया हो यह कोई भी कंडिशन तो जब दो तरह की कि फोर्दारणना बना के चलते हैं विचार करेंगे, भी सा यह सोचेंगे ले लिए कि सब सोचते हैं के पहले से पूर्दार्ना और description बना लिया जाते हैं कि बहुत बुरी होती है बहुत बैकार होती है अच्छी नहीं होती लड़ाई चबड़े होते हैं फैमिली के अगहीं जाना चाहिए यह सारी चीज़े तो एक टॉपिक को लेके जब पूर्व धारणाय बना ली जाते हैं क्यों वही आपने किसको देखक अलग-अलग निभाने का तरीका होता है तो इसलिए आप उनको देखें जिनके बहुत अच्छे experience है जो आज भी happily रह रहे हैं तो इसलिए किसी चीज़ के उपर अगर आप पूर्व धारणा बना लेते हैं पहले से तो वह आपका deductive के अंदर आता है जिसको आप किसी भी व इंडक्टिव के अंदर आता है आपका आगन आत्मक तरकना वह तरकना है जो विशिष्ट तत्यों प्रेक्शन पर आधारित होती है उसे आगन आत्मक कहते हैं मतलब समानने की और चरती है अगर मान लेजिए इंडक्टिव के अंदर की 100 लोगों की सोच ऐसी है कि आपको य सारी चीज़े नहीं करनी चाहिए एक समान्य विचार है लेगिन आपको पता है कि समय के साथ हर चीज में परिवर्तन होता है और समय के साथ बदलना चाहिए कुछ चीज़े अच्छी भी होती है कुछ चीज़े बुरी भी होती है जो इस वे में लेके चलते हैं कि simple to complex जाया जा रहा है ठीक है अब इसमें simple to complex कैसे जाया जा रहा है जैसे इसमें हमने एक पूर्धारना बना ली थी कि बंदा जो है ट्रेन के पीछे तब ही भागेगा जब वो उसको क्या है ट्रेन पकड़नी है या यह सारी चीज़े लेकिन इसके अंदर क्या है इसके अंदर वो सार लेका observe कर लेका ओ इसका समान छोड़ गया था इसलिए तो वो अपने answer पर आजाएगा ठीक है यहां पर क्या है यहां पर पहले ही बना ली जाती है कि पूर्धारना सेट हो गई पहले ही सेट कर लेते हैं यहां पर लास में जाके कोई चीज सेट होती है और यहां पर पूर् हारना उपर फिर जाते हो ठीक है तो अपोजिट होता है ठीक है अब इसके बाब बात करते हैं इसके अंदर ही हम creative thinking ठीक है अब सोचनी में आगे एक problem solving एक reasoning एक आता है आपका creative thinking क्रेटिव थेंकिंग क्या होती है जिसको बोलते सर्जनात्मक चिंतन याने कि creative creative means होता है कि ज एक group के अंदर पांच बच्चे और पांच में से चार बच्चों के अंदर सेम qualities हैं और एक में कुछ qualities different है कुछ अलग ways है तो वह क्या हो गई आपकी creativity हो गई वह अलग तरीका हो गया उसकी अलग चिंतन हो गई अलग सर्जनात्मक को इसके अलग good और values हो ठीक है अब बात कर सर्जनात्मक चिंतन को इस तथे के अधार पर विभेदित किया जाता है कि इसमें समस्याओं के समधान के लिए नवीन एवं मौलिक विचारों या समस्याओं का उत्पादन शामिल है संगीत painting काव्य कला के अन्यादन हर्सर प्रदै यह क्रेटिव है मतलब क्रेटिव चिंत जैसे माल लिजे हर किसी के अंदर अब हर कोई कबे चर्मा नी बन सकता ना उसके अंदर वो स्किल्स है कि वो किसी को हसा सकता है किसी का मनोरंजन कर सकता है अब हर कोई हेममाली नी बन सकती जिसको ड्रीम गल बोला जाता है हर कोई अमिताब बचन नी बन सकता यह हर कोई घहाता होगा कि आप अलग हो या किसी भी रूप से सचनात्मक हो कुछ नया कर सकते हो फेमस बन सकते हो तो यह सालिधी चीज़ें क्या होती है सर्जनात्मक चिंतन लिया गया है यानि कि creative thinking लिल गई है तो यहाँ पर basically बात किस चीज की हो रही है कि जो बच्चा बहुत creative तरीके से सोचता हो एक के उपर विचार करता हो अलग-अलग तरीकों से अलग-अलग माध्यमों से कि यह चीज है यह चीज है तो उसका क्या है basically वो क्या करता है किसी ना किसी वे में अपने आपको प्रेजन करता है अलग तरीके से बाकी बच्चों के हिसाफ से ठीक है अब आता है टाइप ऑफ creative thinking टाइप सुने जे इंपॉर्टेंट है क्योंकि टाइप में पूछ लेते हैं कई बार कोशन आये है प्रीवेस यह में इसके तो फर्स्ट टाइप है इसका क्रेटिव थिंकिंग के अंदर जो आपके टू टाइप में डिवाइट किया गया है एक होता है अभी सारी यानिकी कंवर्जन थिंकिंग एक होता है अब सारी यानिकी डिवर्चेंट थिंकिंग अफ है अब देखें जो हिंडीन वाले वचे हिंदी मीडियम वाले वो प्लीज्म सुझेस कर्याईओ कि इंग्लीश में ही करें जिनको हिंडी में करना साल आज लगता है वो हिंडी में कर लें क्योंसित हिसमें कंफूसिंग हो क्योंकि जो दोनों का spelling है या फिर मतलब है मतलब वो है हिंदी के अंदर शब्द है वो थोड़ा similar सा है तो इसलिए मैं confused हो जाती हूँ तो इसलिए मैं English में ही ट्राइब करती हूँ तो हिंदी में अभी सारी और अब सारी ठीक है थोड़ा similar word pronounce हो रहे हैं यहां पर spelling में भी जादा आपको फरक नहीं लग रहा होगा तो इसलिए मैं वो आप English में लन कर लीजे Convergent और Divergent Convergent thinking कौन सी होती है Convergent thinking होती है अभी सारी Convergent thinking वह है जिसमें आवश्यक्ता वैसी समस्याओं को हल करने में पड़ती है जिसका मात्र एक सही उतर होता है देखिये सिंपल भाशा में आपको समझाती हूँ Convergent thinking के उपर सिर्फ बच्चा एक ही चीज से सूचता है एक ही चीज से solution करता है अगर मैं माल लीजे बच्चे को 2 प्लस 3 3 दे दूं तो बच्चे को पता है इसको प्लस करना है ठीक है यह माल लीजे मैंने यहां पर प्लस का साइन ना लगा के या कुछ भी मैंने बच्चे को बोल दिया यहां पर इजी कोल 2 में 5 आना चाहिए वह वाला concept यहां पर लखो ऐसी को भी यहां पर डिजिट रखो प्लस में माइनस में कि रिजल्ट में आपको 5 मिले उससे क्या किया कि 2 प्लस 3 5 मिल गया ठीक है अगर मैं एक वैल्यू यहां से रिप्लेस कर दूं या कुछ भी या पूरी डिजिट रिप्लेस कर दूं कि आपको यहां पर 5 लेके आना है तो बच्चे नहीं यह कर दिया एक बच् इसको 5 लेकर आ रहा है तो वो यह भी कर सकता है 10-5 is equal to 5 यह भी कर सकता है ठीक है तो ऐसे यह दो concept महाँ पर रख सकता है तो जो बच्चे केवल एक ही वे में एक ही दिशा में एक ही माध्यम में एक ही विचार से सोचते हैं उनकी thinking convergent होती है मतलब वो एक सीमित दायरे के अंदर रहके सोचते हैं सिर्फ एक ही दिशा में और divergent thinking वाले बच्चे वो होते हैं जिनके लिए क्या है divergent thinking हो उनको अलग-अलग तरीके से सोचते हैं एक माध्यम एक प्रोसेस नहीं होता है कोई दायरा नहीं होता है वो अलग-अलग तरीके से सोचते हैं कि मैं तो ऐसे भी करूंग ऐसे भी ऐसे भी इसको तो मैं इतने तरीकों से कर सकता हूं तो वो हो सोचना हमने थिंगिंग पढ़ लिया अब बात करते हैं लर्निंग यानि की सीखना लर्निंग क्या होती है अधिकम को हम अनुभवों के कारण वहवार की शमता में होने वाले अपिक्षिकरत दिस्थाई वहवार जो आपकी लर्निंग होती है किसी भी प्रकार की लर्निंग हम तब कहते हैं किसी भी प्रकार का ज्यान प्राप्त करना या सीखना हम तब कहते हैं जब हमारे बिहेवियर में चेंज आता है ठीक है अगर मैं आपको यह वाला टॉपिक पढ़ा रही हूं तो जब आप इसको पढ़के समझ जाओगे अगर आ divergent thinking वाले बालों कौन से होते हैं आप उसका भी answer कर देते हो तब मैं समझूंगी कि इस class का use हुआ है यह class meaningful रही है आपके लिए psychology और pedagogy के अंदर और आपके behavior में क्या हुआ change हुआ ठीक है तो basically सीखना या अधिकम तब होता है जब किसी के behavior में change हो ठीक है यानि कि वहवार में क्या है परिवर्तन हो अगर किसी के behavior में change हो रहा है तो मतलब उसने learning करी है उसका सीखना सफल रहा है लेकिन अगर किसी ने learning नहीं हुए उसके वहवार में परिवर्तन नहीं हुआ तो मतलब माल लेजे कि उसने किसी परकार की learning करी ही नहीं है अब बात करते characteristics of learning कि learning की विशेष्टा है क्या क्या है सीखना क्या है इसकी बात कर ले दें सीखना सौर्भामिक है मतलब यूनिवर्सल टृथ है सीखना मतलब आप कोई भी काम करोगे तो मतलब आप सीख रहे हो अगर ऐसा हो रहा है कि आपके लिए कुछ errors आ रहे हैं या आप कई प्रोसेस क्या होता है आप एक बार फेल होते हो दो बार तीन बार तो वह भी किस तरह की तरह कि कि अप उससे नहीं को सीख रहे हो आपको ये परणर चल रहा है कि मैं आज ऐसे अग्साम अटेम करके आयहा हूं मैंने ये वाला क्वेशन ऐसे किया मतलब गलत है तो ने भी क्या है आपने कुछ नया सीखा माँ पे कुछ ना कुछ behavior में change ही हुआ ना failure गए लेकिन आपने नया सीखा उस पे और ज्यादा मेनद करी उसको change किया तो वो क्या हो गया learning हो गई ठीक है तो एक विशेश्टा यह होती कि universal भी होता है universal क्यों रह होता है कि learning सभी के अंदर होते हैं यह नहीं कि हम लोग मनुश्य हैं living things हैं कि हम ही सीखते हैं जो जानवर होते हैं वो भी किसी ना किसी की तरह की क्या करते हैं learning ही करते हैं जो आपके जीव जन्तू होते हैं बाकी सब होते हैं universal मिन सभी जो आपके universal के अंदर सर्व भौमिक रूप से आते हैं क्या वो जीव जन्तू हो मनुश्य हो कोई भी हो सीखना क्या है सभी में होता है ठीक है सेकेंड इसके अंदर characteristics आती है इसकी सीखना जीवन प्रदाब करिया है मतलब lifelong process है सीखना कभी रुखता नहीं है कि एक उमर के साथ सीखना रुख जाएगा आपने आज learning करी है तो ऐसा तो नहीं ना कि आपकी शादी हो गई आपने जॉब ले ली तो आपका सीखना खतम हो जाएगा आप रोज कुछ ना कुछ नया सीखते हो रोज घर में कुछ नया सीखते हो रोज खाना मनाते वे कुछ नया सीखते हो भार ट्रावलिंग में कुछ नया सीखते हो कई नई जगा पर विजिट कर रहे हो वहां कुछ नया सीखते हो किसी नई people से कुछ नया सीखते ह से कुछ नया सीखते हो तो जो सीखना है हमारा वो हमारी मिर्ट्य आपन तक चलता रहता है जब तक हम मर नहीं चाहते हैं तब तक हम कुछ ना कुछ नया सीखते ही रहते हैं सीखना विकास है सीखने साफंपे से क्या है development होता है क्यूं क्यूंकिमालीजी आप कुछ नया सीख रहे हो अगर मुझे आज इन चीजों के बारे में इतनी सी knowledge है लेगिन कल मुझे इतनी knowledge होगी तो क्या हुआ मेरा knowledge increment हुआ मेरा विकास रहा मेरा body की स्तर बढ़ रहा है मेरा मानसी किस तर बढ़ रहा है तो क्या हुआ उसमें विकास हुआ तो सीखना क्या है विकास है एक तरह के का कि किसी ना किसी वे में जो भी आप learning करते हो वहाँ पे अपना development आप करते हो ठीक है सीखना एक अनुकूल प्रक्रिया है मतलब एक अनुकूल मतलब positive यह नहीं कि अगर सीखना positive है तो negative भी होगा माली जी आप कहीं पर कुछ काम कर रहे हो कुछ अच्छा सीख रहे हो अगर आप ने अच्छा किया तो आपने अच्छा सीख पॉजिट्ट पॉजिटीव सीख लेकिन अगर आप उसमें फेल हो गए तो आपने वहाँ पर negative सीख ह वहाँ पर भी आप कुछ न खुछ पॉजिटिव भी सीखोगे क्यों नेगिटिव के साथ साथ वहाँ पर आपको यह चीज की समझ आज एगी यह चीज लर्म करने को मिलेगी कि मेरे यहाँ पर यह फेलियर में रिजन चैन्ज क्या थे जो मैं फेल हो गया जो मेरे एर्लर से व वो आपके लिए किसी ना किसी वेर में positive ही होती है सीखना परिवestaन है जैसे कि अभी हमने बात कर लिय कि behavior में change अगर आपके behavior में change हो रहा है परिवार्तन हो रहा है तो मतलब आपको सीख रहे हो आगर नहीं हो रहा तो मतलब आपने दुनियादारी से अपनी टीचर से अपने इन्वारिमेंट से कुछ नहीं सीखा ठीक है सीखना उद्देश्य पूर्ण होता है किसी ना किसी चीज का जो हम कुछ भी लर्निंग करते हैं भी हम सीखते हैं वह उदेशे पोन होता है उदेशे ही महीं होता है है आप स्कूँस में क्यों जाते हो कुछ सीखने के लिए जाते हो ना क्या आप मैस सिख रहे हो साइंस सいき रहे तो ये सारी चीज़े क्या होती है, सीखना किसी ना किसी माध्यम का जो है एक उद्देश्य पूर्ण चीज है कि हम किसी ना किसी उद्देश्य से ही सीखते हैं, सीखना विवेक पूर्ण है, विवेक के लिए हम सीखते हैं, सीखना एक तरह की कि खोच करना है, मतलब हम सीखने में learning करने में कुछ ना कुछ नया खोचते ही रहते हैं ऐसा कभी नहीं होता कि आपने अगर मानलीजे सेम प्रोसेस पे भी आपने learning करी है ना मैंने कहारी एक्जामपल मानलीजे यही वाला अच्छा पॉइंट बता दियो तो आप वहां पर गेन कर लोगे से अचीव कर लोगे शायद कुछ कम बता रहे हो मुझसे कुछ एक्स्ट्रा अचीव मिल रहा है आपको तो आप यहां से ले सकते हो सीखने की प्रकरिया होता है जो learning की process होता है वह व्यक्तिकतो समाजिक दोनों होता है व्यक्तिकत क्यों होता है कि इंसान अपने लिए भी सीखता है आप मुझसे पढ़ रहा हो तो अपने लिए personally सीख रहे हो कि मुझे अपने लिए सीखना है जॉब लेनी हैं और फामली को स्टेबल करना है या कुछ और आप अपने समाज के लिए भी करते हो क्यूंकि अगर आप कबिल हो तो कलको आप समाज को भी सपोर्ट करोगे आप समाज का एक हिस्सा हो तो उसको सपोर्ट करते वे चलोगे वहाँ पर अपना नाम करोगे तो वह सारी चीज़े क्या है आपको समाज में भी डायत्व देती है ठीक है तो जो सीखना है वह वेक्तिगत के साथ समाजी भी है अब आते हैं आपके प्रात्मिक laws of learning देखें यह सारी बात जो हमने कर ली है अब तक प्रात्मिक बात करते हैं लर्निंग के अंदर हमने लर्निंग क क्या है यह समझ लिया अब इसके कुछ laws दिये गया है आपको मैंने थ्रॉंटाइक की थियोरी पढ़ाई थी कि उसके अंदर आपके जो थ्रॉंटाइक की थियोरी उससे जो लर्निंग पर दिये सीखने पर तो उसने कुछ laws दिये थे लेकिन उसकी explanation रहे गई थी मैंने आप को बोला था कि जब यह वाला टॉपिक पढ़ाऊंगी मैं आपको तो उसके अंदर उसकी explanation आपको के लिया कर दोंगे तो हमारी थ्री टाइप के laws होते हैं laws of learning यह आपके थ्री टाइप के द्वारा दिये गए याद रगना laws of learning थ्री टाइप के आपके किसके द्वारा दिये सेकिंड है law of exercise एंद थर्ड है आपका law of law of effect law of readiness होता है आपका तत प्रता का नियम यह आपके थ्री लॉस आफ लर्निंग है तीन law दिये गए लर्निंग के तत्परता का नियम में के अनुसार कहा गया था कि किसी भी काम को करने का पहला नियम यहीं है कि आप उसके लिए होiyor है अगर से कामको सीखने के लिए तो आप अच्छे धंग से उसको नहीं सीख़ पाऊगे तो तो थ्रोंडाइक कि किसी काम को सीखने का पहला नियम होना है कि आप पहले उसके लिए तैयार हो अगर आपkeit मैं बोलू कि चलिए आपको dance competition के लिए ready किया जाए dance करवाया जाए जब तक आप dance करने के लिए ready नहीं रहोगे जब तक आपका interest नहीं होगा जब तक आप motivate नहीं होगे तो क्या होगा dance भी अच्छे से नहीं होगा competition अच्छा नहीं होगा हम win नहीं कर पाएंगे तो ये सारी चीज़े क्या हैं किसी भी काम को सीखने के लिए सबसे पहला नियम यही है कि आप उस चीज़ के लिए तयार हो ready हो आप parties में भी जाते हो तो parties में सबसे पहला काम क्या करते हो ready होते हो ना पाटी में जाने के लिए सच्टे सवरते हो dresses निकालते हो heels निकालते हो अपना hairstyle set करते हो तो किसी भी चीज़ के लिए आप सबसे पहले क्या है अपने आपको अच्छे से तयार करते हो तो Throne Deck के अनुसार पहला नियम हमें यही बताता है कि कोई भी काम सीखने के लिए सबसे पहले अपने आपको तयार करो अपने आपको ततपर करो उस काम को सीखने के लिए कि मैं तयार हूँ मुझे सीखना है इस reason से सीखना है क्यों सीखना है अगर यह सारी चीज़े होंगी आपके अंदर तभी आप उतने ही अच्छे तरीके से उस काम को सीख पाओगे और उसके according जो आपके लक्षे हैं उस तक पहुच पाओगे ठीक है अब उसके बाद second point आता है law of exercise मतलब अभ्यास कानियम मतलब थ्रॉंडाइक ने कहा है कि किसी काम को लेकर आप जितना अभ्यास करोगे जितनी प्राक्टिस करोगे उतना क्या है वो आपके लिए अच्छा होगा पहले आप ready हो गए आपने कोई चीज़ सीख ली देन exercise करो उसका अभ्यास करो उसके प्राक्टिस करो उसको प्राक्टिस नहीं करोगे तो भूल जाओगे आप उसे related sums solve करो extra sums लेकर आओ अपनी daily life से connect करो तो वो क्या होगा जितनी जादा आप प्राक्टिस करोगे उतना जादा आपके लिए वो अच्छा होगा आपके uses में आएगा ठीक है अब यह जो है आपका law of exercise इसको टू पार्ट्स में divide कर देते हैं law of use और law of disuse इसके अंदर क्या आता है आपका जब किसी स्थी तदा प्रत्यक्रिया में परिवर्तन लाए जाने वाले संबन बना दिये जाते हैं तो मतलब सिंपल सी बात है जो exercise आप कर रहे हो जो आप अभ्यास कर रहे हो अगर उसका use आपका positive way में हो रहा है law of use में अगर उसका use आपका positive way में हो रहा है तो आपके लिए बहुत अच्छा है वरना जिन exercise में आप अभ्यास कर रहे हो प्राक्टिस कर रहे हो जो आपके लिए चीज यूसफुल नहीं है उसको छोड़ दो गड़े में डालो उसको क्या करता है ठीक है उसको क्या करो डिस्यूस कर दो तो इसलिए exercise को law of exercise को टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया law of use law of disuse जो आपके काम की चीज़े उन्हें प्राक्टिस करो रोज प्राक्टिस करो दिन में 10 बार करो आपको अच्छी से लर्न हो जाए इसलिए करो जो काम की चीज़े नहीं है उनको उठाके 10 दिन में डाल दो अब लास्ट इसमें आता है law of effect यानि कि प्रभाव का नियम अब law of effect कैसे है कि किसी भी काम को देखिए किसी भी काम को करने के जो हम नियम पढ़ रहे हैं उसमें पहला नियम था ready हो जाओ फिर था अभ्यास करो फिर था प्रभाव अगर अभ्यास करोगे और वो इतने अच्छे तरीके से आपकी knowledge में convert हो जाएगा और वो आपको रट जाएगा तो उसका प्रभाव यानि कि results और आपको effect देखने को मिलेंगे आपने profit and loss पढ़ा पढ़ने के लिए आप classroom के अंदर ready हुए आपने पढ़ लिया देन उसको 10 बार 15 बार 20 बार exercise किया देन क्या किया exam जब आया आपने वहाँ पे solution के तो आपको last point में किया उसके effect देखने को म मिल रहे हैं कि आपको 10 out of 10 marks मिलें ठीक है तो last point आपका यही बोलता है कि जो आपका प्रभाव का नियम है वो भी किसी चीज के क्योंको सीखने के लिए बहुत जादा प्रेरीत करता है अगर उसके lastly result positive रहते हैं तो हम हमेशा उस काम को करने के लिए ततपर रहेंगे जादा क करने के लिए रहेंगे और कुछ नया सीखने के लिए भी ready रहेंगे लेकिन अगर उसके law of effect के यानि कि प्रभाव का जो effect रहे हैं results रहे हैं अगर वो positive होकर ना होकर negative रहे हैं तो उस condition में क्या होगा next time आप सीखने के लिए ready नहीं होगे किसी ना किसी condition में आपको nervousness या hesitation या ना सीखने वाली feeling आ जाएगी माँ पर तो यह सारी चीज़े क्या आपकी सीखने के लिए आपको effect करती हैं अगर results positive है effect अच्छा हो रहे हैं उनका तो आप सीखोगे अगर exercise अच्छी हो रही है तो आप सीखोगे और अगर आप किसी चीज़ को ready हो रहे हो सीखने के लिए तो आप अच्छा सीखोगे ठीक है यह थे अपके law of learnings तो छोटा सा topic था ज्यादा बड़ी class नहीं है इसकी तो सोचना और सीखना आपका इस वारी class के साथ finish होता है ज्यादा बड़ा नहीं है फटावर revision कर लेना और इससे related अभी तो कुछ नहीं रहा बाकि जो topics रहे गाई है one day one by one करते वे चलेंगे अगली class में और बाकी सारी चीज़े भी shot out करते वे चलेंगे previous year question paper भी solve करेंगे मैंने आपको बात बोली थी कि आप solved test papers ले लीजे उनके practice करिये वो आपके लिए काफी अच्छे रहेंगे helpful रहेंगे तो उनके practices कर लेजे अपने घर पे ठीक है and then और वीडियो को अपने friends के साथ share कीजिए notification bell icon भी press कर लीजे जब भी हमारी नए वीडियो अप्लोड होंगे आपको notification मिलता रहेगा time to time and KVS PGT computer science से related जिसको भी study material चाहिए अपनी learning के लिए KVS beat करने के लिए crack करने के लिए वो हमारी description में link available है आप वहाँ पे WhatsApp नमबर भी है calling number भी है आप वहाँ पे contact कर सकते हैं thank you so much